कहिए कैसे हैं आप? हर किसी के सामने अपना दुखड़ा रोना बंद कर दें। देखिए, जब हम दुखी होते हैं, परेशान होते हैं, डिप्रेशन में होते हैं, फ्रस्ट्रेटेड होते हैं, तो ऐसा मन करता है कि ना हम किसी से अपनी फीलिंग शेयर करें, हम किसी से अपने मन की बात कहें, हम किसी से अपना दुखड़ा रो सकें ताकि हमारा मन हल्का हो जाए। पर अक्सर ऐसा होता नहीं। होता क्या है कि हमने तो अपनी फीलिंग शेयर की, भाई हम हल्के हो जाएं, हमें कुछ अच्छा महसूस हो, पर इसका उल्टा होना शुरू हो जाता है कि हम और ज़्यादा दुखी और ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। पर ऐसा होता क्यों है? देखिए, अलग-अलग वजह हो सकती हैं और इसी बारे में मैं आज आपको बता रही हूँ सात बातें कि हर किसी के सामने अपना दुखड़ा रोना क्यों बंद कर दें। सबसे पहली बात, हमें क्या लगता है कि कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इशू है ना, तो वो सिर्फ हमारी लाइफ में ही है, मतलब हमें ही दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, भगवान हमारी ही परीक्षा ले रहा है, सामने वाला तो बिल्कुल ठीक है, उसको तो कोई फर्क नहीं, वो तो खुश है। तो देखिए, जहाँ तक बात है प्रॉब्लम्स की, ये तो हर किसी की लाइफ में है और खूब है। मतलब ये नहीं सोचना हमें कि भाई मेरे साथ ही ऐसा हो रहा है, है ना, मेरी सहेली के साथ, मेरे दोस्त के साथ, मेरे पड़ोसी के साथ कुछ नहीं हो रहा, वो सब ठीक है, वो खुश है। देखिए, हर किसी की ना अलग-अलग नेचर होती है। कोई तो बता देता है, जैसे अपना दुखड़ा रो दिया किसी ने, कोई सिर्फ स्माइल दे के काम चला लेता है। मुस्कुराने से भी होता है गमे दिल बयां, हर बार रोने की आदत तो कोई ज़रूरी तो नहीं है। और कुछ लोग ये सोचते हैं कि शिकायतों की भी अपनी इज्जत होती है, हर किसी से नहीं की जाती, तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। और कई बार हम ये भी महसूस करते हैं ना कि जो बहुत ज़्यादा मुस्कुरा रहा है ना, अपने अंदर बहुत ज़्यादा दर्द लिए बैठा है, उसकी अगर जेब टटोलेंगे ना तो रुमाल गीला मिलेगा। कहने का कुल मिला के मतलब यही है कि प्रॉब्लम्स हर किसी की लाइफ में है, कोई उसको बता देता है, कोई उसको छिपा लेता है, मतलब हर एक कोई बताता नहीं है एक दूसरे को। पर हम ये सोच के सबसे अपनी प्रॉब्लम शेयर किए जाएं कि भाई मेरी सुनो, भाई मेरी ही प्रॉब्लम है, ये तुमको तो है नहीं, तो ये चीज़ सही नहीं है। ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि भाई अगर मेरी लाइफ में प्रॉब्लम है तो उसकी भी हो सकती है, हाँ उसकी अलग तरह की हो सकती है, पर प्रॉब्लम तो है। मैं ना एक छोटा सा एग्जाम्पल देके अपनी बात को क्लियर करती हूँ कि जैसे दो सहेलियाँ हैं, ठीक है, एक सहेली को किसी दूसरी सहेली ने डिच किया, तो वो ये बात अपनी तीसरी सहेली को बताना चाह रही है कि देखो ऐसे ऐसे मेरे साथ बात हुई, उसने ऐसे किया। अच्छा, जो तीसरी सहेली है ना वो पहले से ही परेशान है। रीज़न क्या है कि उसकी अपने पेरेंट्स से लड़ाई हो गई, किसी बात पे कहा सुनी हो गई, उसका मूड बहुत ऑफ है, तो उसका उसकी बात सुनने का मन ही नहीं है।
उसने जो पहले वाली लड़की थी, पहले वाली सहेली थी, उसने अपनी बात उसको कही। अच्छा, उसका ध्यान ही नहीं है, वो अपनी परेशानी में गुम है, वो अपनी चिंता में गुम है, तो उसने रिस्पॉन्स नहीं दिया। अब रिस्पॉन्स नहीं दिया तो और ज़्यादा दुख होगा कि देखो मैंने तो अपने दिल की बात कही, ये कैसे कि जवाब ही नहीं दे रही, अपने आप को ज़्यादा समझ रही है, मेरी बात को इग्नोर कर रही है, आगे से तो इससे कभी भी शेयर नहीं करूँगी। आ गई ना ये फीलिंग। तो हम जो बता रहे थे, हम जो सोच रहे थे कि मैंने अपना दुख दर्द, मैंने अपनी फीलिंग इससे शेयर की तो मैं हल्की हो जाऊंगी, ठीक हो जाऊंगी, यहाँ तो उल्टा लेके जा रहे हैं ना। और लेके किस लिए जा रहे हैं? क्योंकि उनकी लाइफ में भी प्रॉब्लम है। हाँ, उन्होंने शेयर नहीं की, ये समझने वाली बात है। समझ रहे हैं आप इस बात को? अब आती है दूसरी बात। चलिए मान लेते हैं कि जैसे एक आदमी है, उसने अपनी प्रॉब्लम दूसरे को बताई और उसने सुन ली, सिर्फ सुन के वो चुप हो गया, उसके पास सोल्यूशन ही नहीं है, फिर क्या फ़ायदा हुआ? भाई अपनी हम प्रॉब्लम शेयर कर रहे हैं तो हमें हल भी तो चाहिए होता है ना। अब सामने वाले के पास हल ही नहीं है, और चलो इन केस मान भी लेते हैं उसने हल बता दिया, अब वो पहले वाले को जमा नहीं, मतलब वो पहले वाले को माफ़ी की नहीं आया, उसको सूट ही नहीं कर रहा। अब क्या होगा अगर वो उसकी बात मानेगा तो मुसीबत, ना मानेगा तो मुसीबत। इस बारे में भी एक छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ। जैसे एक लड़की है, वो जहाँ जॉब करती है ना, वो अपने बॉयफ्रेंड को बताती है कि मैं जहाँ जॉब कर रही हूँ ना, यहाँ लोग अच्छे नहीं हैं, है ना, लोग अच्छे नहीं हैं यहाँ पे। तो बॉयफ्रेंड क्या कहता है उसका, छोड़ दे नौकरी, किस लिए कर रही है, देखो तेको मैं दस बार बोल चुका, तू नौकरी कर किस लिए रही है, छोड़ दे। अब उसको ज़रूरत है इसलिए कर रही है, छोड़ देगी तो क्या होगा, कोई हल थोड़ा ना निकलेगा। अब उसकी बात मानती है तो मुसीबत, नहीं मानती तो मुसीबत, वो नाराज़ हो जाएगा, भाई तुमने अगर मेरे से राय ली तो मेरी बात भी तो मानो, हो गई ना मुसीबत। भाई उसने तो अपनी प्रॉब्लम शेयर करने के लिए कहा था, भाई यहाँ पे लोग अच्छे नहीं है, मैं बड़ी दुखी रहती हूँ, है ना, और उल्टी पड़ गई उसके ऊपर बात। तो ये बात है, हमें ना बहुत सोच समझ कर जब भी बोले ना, सोच समझ कर बोलना चाहिए। क्लियर? अब आती है तीसरी बात, हर किसी की लाइफ बिजी है, मतलब हम ये सोच लेना कि दूसरा तो खाली बैठा है, मतलब हम क्या करते हैं जो आम तौर पर कि अपनी सहूलियत देख के बात करते हैं, भाई मैं फ्री हूँ मैं अब उससे बात कर लेता हूँ, मैं फ्री हूँ मैं अब उसके घर चला जाता हूँ। तो अपनी सहूलियत देख के नहीं, सामने वाले की सहूलियत देख के बात करनी चाहिए। भाई हर एक कोई बिजी है, दस प्रॉब्लम्स हैं हर एक की लाइफ में, हर एक कोई बिजी है। अब जैसे एक आदमी है, वो उसकी जॉब है टेन टू सिक्स, तो उसका जो दोस्त है ना उसको ठीक छः बजे फ़ोन करता है और फ़ोन करते ही अपनी प्रॉब्लम बतानी शुरू कर देता है, भाई क्योंकि इसका तो टेन टू सिक्स टाइम है और ये फ्री हो गया होगा, तो फ़ोन उठाते ही मतलब अपनी आज पता है क्या हुआ, ये हुआ वो हुआ ये हुआ वो हुआ, शुरू हो गया। अच्छा, जो दोस्त था जिसने फ़ोन अटेंड किया वो थोड़ा सा ना मेंटली ऑक्यूपाइड था, उसके घर में उसकी फैमिली मेम्बर कोई बीमार थे, बहुत सीरियस।
तो उसका ध्यान ही नहीं था उसकी बात में। उसने उसको बोला कि ना मैं थोड़ी देर में तेरे को फ़ोन करता हूँ, और ये क्या किया उसने फ़ोन रख दिया, मतलब उसकी बात को अनसुना कर दिया। तो इससे क्या हुआ, जो मैं स्टार्टिंग में बोल रही थी कि उल्टा ही हो जाता है, हो गया ना उल्टा। भाई वो तो अपनी प्रॉब्लम शेयर कर रहा था कि भाई ऐसे हो गया मेरे साथ, ऐसे हो गया, और उसने कहा मैं बाद में बात करता हूँ। तो कितना गुस्सा आया ना, कितना दुख हुआ ना कि देखो कैसे कर रहा है ये, मैंने अपनी प्रॉब्लम बताई, इसने फ़ोन रख दिया। तो मान के चलना चाहिए हर एक कोई बिजी है, अभी ठीक है, वो मान लो उसका टेन टू सिक्स का टाइम है, तो दस बातें और भी तो होती हैं ना, हो सकती है, मतलब वो किसी भी चीज़ में बिजी हो सकता है, दस झमेले हो सकते हैं माइंड, होते हैं, सभी के माइंड में होते हैं, पता नहीं कितनी सारी चीज़ें चल रही होती हैं। तो ये चीज़ का भी ध्यान रखना चाहिए, भाई हर एक की लाइफ बिजी है, कोई वेला नहीं बैठा हुआ, वेला बोलते हैं ना पंजाबी में, कोई फ्री नहीं बैठा हुआ, समझना चाहिए इस बात को। अब आती है चौथी बात, जब हम किसी से अपनी फीलिंग शेयर कर रहे होते हैं ना, मतलब अपने दिल की बात कि हमारा मन हल्का हो जाएगा, तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सामने वाले की इंटेंशंस को भी जानना कि इसकी इंटेंशंस क्या हैं। हम कई बार ना बहुत ज़्यादा अपनेपन में आके, मतलब बहुत ज़्यादा, मतलब एकदम से ही लगता है कि बस यही है हमारी ज़िंदगी, मतलब इतने फ्री हो जाते हैं। जैसे कि एक लड़की है, वो जिस ऑफिस में काम करती है ना, वहाँ पर उसकी एक नई सहेली बनी है, और अभी हाल फिलहाल ही बनी है, मतलब पंद्रह बीस दिन ही हुए हैं और पक्की दोस्ती हो गई। पक्की दोस्ती का क्या मतलब कि सारी बातें वो शेयर करने लगी उससे, सारी बातें शेयर करने लगी। जैसे उसने ये कहा कि ना भाई मेरे पापा मम्मी शादी के लिए फोर्स कर रहे हैं, हो सकता है इस महीने के एंड तक मेरी कहीं बात पक्की हो जाए, हो सकता है मुझे नौकरी भी छोड़नी पड़े, हालांकि मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ पर क्या करूँ। मतलब बहुत अपनेपन में, बहुत प्यार प्यार में उसने अपनी सहेली को ये बात कह दी। अच्छा, सहेली की इंटेंशंस बिल्कुल सही नहीं थी, सेम ऑफिस है, सेम पोस्ट है। अच्छा, होना क्या था कि जो लड़की ने बात बताई उसकी प्रमोशन ड्यू थी। अब जिस लड़की ने वो बात सुनी वो फटाफट मैनेजर के पास चली गई, भाई आप तो उसकी प्रमोशन की सोच रहे हो, आप तो उसका ये सैलरी बढ़ाने की सोच रहे हो, और वो तो नौकरी छोड़ने की सोच रही है। भड़का दिया उनको, इंटेंशंस ठीक नहीं थी ना लड़की की। तो उन्होंने क्या किया कि बजाय उस लड़की को प्रमोशन देने के, जो दूसरी लड़की जिसने बताई बात, उसको प्रमोशन मिल गई। और हुआ क्या, अब इस बात को मान लीजिए दो या तीन महीने हो गए, उस लड़की की अभी तक शादी भी नहीं हुई है, वो ऑफिस में काम कर रही है और चुपचाप कर रही है, और वो ये सोच रही है कि मैंने बताया क्यों इसको, ये बात कही क्यों, क्योंकि देखिए सामने तो आई जाती है ना बातें, सामने आ ही जाती हैं इस तरह की बातें जब हो जाती हैं तो सामने आ जाती हैं कि ये एक्चुअल में हुआ क्या, भाई मेरी प्रमोशन ड्यू थी, ये इसको कैसे मिल गई, तो बात पता लग गई, फिर उसको दुख हो रहा है, मैं क्यों बोली, मैं चुप क्यों नहीं रही, क्या दिमाग खराब हो गया था मेरा कि मैंने इसको सहेली बनाया। आपस में रिश्तों में भी खटास आ गई, दूरियां भी हो गई, और वो लड़की वो अभी तक अनमेरिड है। तो ना बताने से पहले सोच लेना चाहिए, भाई जो मैं बात कर रही हूँ क्या ये डिज़र्व करती है कि नहीं करती, वर्थ है इसको बात बताना कि नहीं। आपको ये बताऊं मैं बात, सच्चाई है ये जीवन की क्या कि ट्वेंटी परसेंट तो केयर ही नहीं करते। मतलब हम किसी से अपनी बात शेयर कर रहे हैं, अपनी फीलिंग्स, दिल की बात, केयर ही नहीं करते, पड़ी नहीं है किसी को। एट्टी परसेंट लोग मज़ा लेते हैं, खुश होते हैं कि इसको प्रॉब्लम है, मतलब उनको दिली खुशी मिलती है। अब बताइए, अब आती है पांचवी बात कि जब हम शेयर कर रहे हैं ना कई बार किसी से अपनी फीलिंग्स, तो उसमें हमारी ही नेगेटिविटी झलकती है, हमारी ही कमज़ोरी झलकती है, हमारी ही वीकनेस झलकती है। होता है ऐसे। अब जैसे एक लड़की है, उसने ना यूट्यूब पे एक चैनल बनाया मान लीजिए, हम्म, और चैनल भी है मोटिवेशनल वीडियोस का, खूब मोटिवेट करती है, ऐसे करो ऐसे करो, ये नहीं करना चाहिए, ऐसे नहीं करना चाहिए। तो उसके जो है ना लोग देख रहे हैं, जो उसकी सहेली है ना वो भी उससे बहुत ज़्यादा इम्प्रेस्ड है कि अरे वाह। तो एक दिन जब उसकी सहेली उससे मिलती है तो वो अपनी सहेली को पता है क्या कहती है कि अगर मेरे इस महीने में एक हज़ार सब्सक्राइबर नहीं हुए तो मैं चैनल ही बंद कर दूंगी, बेकार चीज़ है ये। मतलब उसकी सहेली सोचती है अरे इतना तो मोटिवेट करती है दूसरों को, इतनी अच्छी अच्छी बातें करती है और ख़ुद इसकी सोच कितनी नेगेटिव है। तो वो इतनी ज़्यादा उससे मतलब इनडिफरेंट हो जाती है, उसको अच्छी नहीं लगती उसकी बात। वो तो ये सोच रही थी कि ये मेरी प्रेरणा बन सकती है, मतलब मैं इसको फॉलो कर सकती हूँ, इतनी अच्छी बात है, और ये इस तरह की बात कर रही है, वो उसको अनसब्सक्राइब कर देती है। मतलब नेगेटिविटी आ गई ना, अपनी वो वीकनेस दिखा रही है ना, अरे क्या हो गया, थोड़ा तो अपने आप में हिम्मत रखो ना, साहस रखो ना, ये क्या मतलब हुआ। तो हम कहीं ना कहीं जब हम बातें कर रहे हैं ना, मेरा कहने का मतलब यही है कि कहीं ना कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप ही की कमज़ोरी इसमें झलक रही है, आप ही की वीकनेस इसमें झलक रही है, तो ये नहीं होना चाहिए। इससे आपकी इमेज डाउन हो रही है, इससे आपकी रेपुटेशन खराब हो जाएगी। समझिए इस बात को। अब आती है छठी बात। कई बार हम अपना दुखड़ा सामने वाले के सामने इसलिए रोते हैं कि सामने वाला हमें फेवर करेगा, हमारी हौसला अफजाई करेगा, नहीं चलो कोई बात नहीं, सब ठीक हो जाएगा, तुम चिंता मत लो, मैं हूँ ना साथ में। मतलब इस तरह की सोच लेकर हम सामने वाले से अपनी फीलिंग्स शेयर करते हैं, अपना दुखड़ा रोते हैं। पर कई बार इसके उल्टा हो जाता है।
अब जैसे कि मान लीजिए एक बहू है, वो अपनी पड़ोसन से बात कर रही है कि मेरी जो सास है वो तो बहुत ही गंदी है, मतलब उसका बिहेवियर तो बहुत ही अजीब है, ऐसे मेरा हस्बैंड है, मतलब अजीब सा है, चिड़े चिड़े से रहते हैं, मेरे से अच्छे से बात भी नहीं करते। तो जो पड़ोसन है वो क्या बोल रही है, वो ये बोलती है कि 20 साल से तो मैं इनको देख रही हूँ, ये तो बहुत ही अच्छे इंसान है, बहुत ही भले इंसान है दोनों के दोनों, मैंने कभी इनकी ऊंची आवाज़ तक नहीं सुनी, तुम कैसे कह रही हो, तुमको खुद सुधरने की ज़रूरत है। अब पड़ गया ना उल्टा। वो तो कहाँ सोच रही थी कि मैं बुराइयां करूंगी अपनी सास की, अपने पति की, तो मेरे को ये कहेगी हाँ हाँ ऐसे ही हैं, और मेरा फेवर करेगी, मेरा हौसला अफजाई करेगी, फिर मेरी बातें और भी ध्यान से सुनेगी, मेरी बातों में इंटरेस्ट लेगी। ये तो उल्टा हो गया। वो ये कह रही है कि तू अपने आप को सुधार, वो तो बहुत अच्छे हैं, वो तो बहुत भले लोग हैं, मैं तो कितने सालों से उनको जानती हूँ। तो कई बार जो हम इस तरह से फेवर लेने के लिए बात करते हैं ना, किसी का, किसी को अपना बनाने के लिए, अभी दिल जीत लेंगे फिर ये तो हमारा ही हो जाएगा, ये चीज़ भी नहीं होनी चाहिए। अब आती है सातवीं बात। जब हम किसी से अपनी बातें शेयर कर रहे हैं, अपनी फीलिंग्स शेयर कर रहे हैं ना, तो मान के चलिए कि हम उनको इनवाइट कर रहे हैं कि वो हमारे पर्सनल स्पेस में जाएं, मतलब वो बातें बहुत हमारी अपनी हैं। जैसे एक लड़की अपने पुराने पास्ट, अपने एक्स बॉयफ्रेंड की बात दूसरी सहेली को बता रही है, तो वो इनवाइट कर रही है ना कि मेरे पास्ट में झांको, देखो ये है मेरा पास्ट, किसी को क्या पता है, वो तो खुद इनवाइट कर रही है, वो खुद बता रही है। जैसे एक आदमी है, वो अपने दूसरे दोस्त को बता रहा है कि जब मैं छोटा था तो हमारे घर में बड़ा नेगेटिव माहौल था, बिल्कुल भी अच्छा माहौल नहीं था, मेरे पापा ड्रिंक बहुत करते थे, मेरी मम्मी देर देर रात तक बाहर रहती थी, मतलब मैं बहुत उस चक्कर में नेगेटिव हो गया था। अब सामने वाले दोस्त को तो पता ही नहीं इस बात का, अब वो पहले वाला दोस्त ही सारी बातें बता रहा है ना, मतलब अपने पर्सनल स्पेस में वो खुद इन्वाइट कर रहा है कि तुम घुसो, देखो। तो इस चीज़ से भी थोड़ा सा बच के रहना चाहिए, पता नहीं क्या मिसयूज़ कर दे सामने वाला, क्या गलत फायदा उठा ले। तो हम कर क्या रहे हैं, हम ना इनडायरेक्ट वे में अपनी लाइफ का रिमोट दूसरे के हाथ में दे रहे हैं। इस चीज़ को भी बहुत समझने की ज़रूरत है, भाई हम क्यों किसी को अपने पर्सनल स्पेस में जाने दें, है ना। फिर अगला कुछ ज़्यादा इंटरफेयर करेगा, उसकी इंटेंशंस ठीक नहीं होंगी, वो कुछ मिसयूज़ करेगा, फिर हमें और ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, और होती है, फ़ायदा उठाते हैं लोग, समझिए इस बात को। तो अब बात ये आती है कि क्या करें, भाई फीलिंग्स तो है मन में, तो उसको क्या दबा के रख लें, करें तो क्या करें। तो देखिए सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी बात है ना, खुद पर विश्वास रखिए। हम दूसरों के ऊपर विश्वास रखते हैं ना, दूसरों के ऊपर निर्भर हो जाते हैं ना, तो वो हमारी कमज़ोरी बन जाती है। और खुद पर विश्वास रखेंगे ना, सबसे बड़ी ताकत है वो हमारी। तो खुद पर विश्वास रखिए, अपनी काबिलियत पर। जो अपनी काबिलियत पर विश्वास रखते हैं ना, वही मंजिलों को पार करते हैं, पता है आपको। बहुत ज़रूरी है। आप खुद से, आप क्या कीजिए, देखिए शांत होकर बैठ जाइए। आपके मन में कोई बात चल रही है, है ना, कुछ बहुत ज़्यादा टेंशन चल रही है, कुछ प्रॉब्लम चल रही है, आ, आपको मन कर रहा है कि मैं उसको बताऊं, बाहर निकालूं, खुद शीशे के आगे खड़े होकर बोलना शुरू कर दीजिए, क्या दिक्कत है।
या कई बार क्या होता है कि पेपर पे लिखकर जो अपनी बात है पेपर पे लिख दी, उसको फाड़ के फेंक दिया। ये चीज़ें होती हैं, ये चीज़ें ठीक होती हैं, है ना, ये चीज़ें करनी चाहिए। पर ज़रूरत क्या है कि इमोशंस को दबा के नहीं रखना, मतलब इमोशंस को बाहर निकालना। हमने लिख के निकाल दिया, हमने खुद बोल के अपने आप शीशे के आगे खड़े होके इमोशंस को निकाल दिया, अंदर नहीं रखना। इमोशंस बाहर निकालना, गुस्सा, फ्रस्ट्रेशन अंदर जमा होती जाएगी ना, फिर वो बहुत नुकसान करती है। तो इसको तो बाहर निकालते जाइए, निकालते जाइए। या फिर कोई हमारा बहुत अपना है, बहुत सिंसियर है, मतलब जो अगर मैं स्माइल भी कर रही होंगी ना, वो समझ जाएगा कि तेरे को कोई प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है बताना। हमारी खामोशी के पीछे मतलब रीज़न समझ जाएगा कि किस लिए चुप है। तो अगर कोई हमारा इतना अपना है ना, उससे शेयर करने में कोई दिक्कत नहीं है। पर जब हम बात करते हैं हर किसी से, मतलब हम क्या है कि बहुत ज़्यादा फ्री हो जाते हैं एकदम से ही। कोई मिला, कोई अपना सा लगता है, मतलब लगता है कि हाँ इससे तो हम कर सकते हैं, अपने दिल की बात कर ली, मतलब हम बहुत जल्दी फ्री हो जाते हैं, बहुत जल्दी अपना समझ लेते हैं, जबकि एक्चुअल में ऐसा होता नहीं है। यही तो मैंने बातें बताई हैं ना कि एक्चुअल में ऐसा होता नहीं है। इसलिए मतलब जिससे भी हम शेयर कर रहे हैं ना, या तो वो बहुत अपना, या तो खुद से कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, या बहुत अपना हो, बहुत खास हो, जिस पे हम फुल्ली ट्रस्ट कर सकें, फुल्ली ट्रस्ट कर सकें, भाई इस तक बात रहेगी, इससे आगे तो जा ही नहीं सकती। यहाँ पर बात करके मैं सेफ हूँ, यहाँ पर बात करके मेरा दिल हल्का हो जाता है और वाकई में हल्का हो जाता है। देखिए बहुत सिंपल सी बात है कि सुकून को ढूंढेंगे तो खुद में ही मिलेगा, दूसरों में ढूंढेंगे ना तो उलझने ही मिलेंगी। खुद में ही मिलेगा सुकून। वैसे आप बताएं आप क्या सोचते हैं, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें एक जो बेल का बटन है ना, ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, बाय।